आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel GM study में। आज की वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं एनालिसिस क्वेश्चन, यानी आपके एग्जाम में जो भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ठीक है, कल परसों या फिर आज, सभी को मिलाकर यहाँ पर जिस जिस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं वो सारे यहाँ पर टॉपिक्स को और किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं उन सभी को डिस्कस करेंगे, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट, खास करके जैक बोर्ड के जो स्टूडेंट है, ठीक है, उन्हें पता नहीं कि ये एनालिसिस वाला क्वेश्चन होता क्या है। एनालिसिस कहने का मतलब है कि एग्ज़ाम में, ठीक है, बीते हुए एग्ज़ाम में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो स्टूडेंट हमें बताते हैं आकर, ठीक है, एग्ज़ाम देकर कि इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे गए थे या फिर ये प्रश्न पूछे गए थे। उसके आधार पर हम लोग क्या करते हैं, उसी टॉपिक्स को आपको बताते हैं। उससे बेनिफिट क्या होगा, आखिर इस वीडियो को देखने से आपको बेनिफिट क्या होगा ये जानना बहुत ही ज़रूरी है। होता क्या है कि लगातार जो क्वेश्चन पूछा जाता है ना, वो उसी टॉपिक से ही क्वेश्चन रिपीट होता है, ठीक है। हाँ, मान के चलिए अगर आज के डेट में यानी 25 तारीख को शिफ्ट वन में अगर कोई क्वेश्चन रिपीट हुआ हड़प्पा सभ्यता के चैप्टर से, तो समझिए कि वही क्वेश्चन आपसे नहीं पूछा जाएगा, लेकिन उसी टॉपिक से कुछ दूसरा क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा। और अगर आपने 24 तारीख को एनालिटिक वीडियो में देखा कि हड़प्पा सभ्यता टॉपिक पूछा गया था, तो इसका मतलब हम लोग अगर पढ़ के जाएंगे तो मेरा भी एग्जाम में पूछा जाएगा। तो आप लोग अगर उस टॉपिक को देखकर जाओगे तो आपके एग्जाम में बहुत ही बेनिफिट होगा। यही होता है एनालिटिक वीडियो, जो आपको देखना बहुत ही ज़रूरी होता है, ठीक है। कम से कम देखिए, अगर आप एक दिन में तो पूरा चैप्टर या फिर पूरा किताब हिस्ट्री का तो नहीं ना पढ़ सकते हो, तो कम से कम आप अगर ये एनालिटिक वीडियो के आधार पर क्वेश्चन करके जाते हो ना, तो मैक्सिमम थर्टी क्वेश्चन आप कवर कर लोगे, ठीक है। हाँ, पहले से भी आप पढ़े रहना चाहिए, ये नहीं कि आप डायरेक्ट एक दिन यहाँ पर एनालिटिक वाला वीडियो देखकर टॉपिक्स पढ़ के आप वहाँ पर जाकर एग्जाम दोगे तो ऐसे नहीं होगा, ठीक है। कम से कम कुछ तो पढ़े हो। और हाँ, हंड्रेड परसेंट सारे स्टूडेंट पढ़े हैं, क्यों? क्योंकि डोमेन जो पेपर है ना वो बारहवीं में आपने पढ़ा है डिटेल से, तो फिर बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। जो बारहवीं में पढ़े उसके लिए, और जो नहीं पढ़े बारहवीं में भी तो फिर वो भगवान भरोसे आपका कुछ भी नहीं हो सकता, ठीक है। तो चलिए हम लोग आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे वही चीज़, यहाँ पर हिस्ट्री का भी डिस्कस करेंगे, इसके बाद हम लोग जीटी का भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। जहाँ तक जितना क्वेश्चन हमें स्टूडेंट से मिला, जितना वो बता सके, ये सारे स्टूडेंट सभी क्वेश्चन को तो नहीं बता सकते, लेकिन जितना भी उनसे पॉसिबल हो सका वो क्वेश्चन बताया और उनके आधार पर मैंने यहाँ पर लाया है, ठीक है। तो हिस्ट्री में देखिए यहाँ पर क्या क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। पहला जो चैप्टर है हड़प्पा सभ्यता से, ठीक है। इसमें कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं कि हड़प्पा सभ्यता के लोग किस धातु से परिचित नहीं थे, ये क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। आ, कितना सिंपल क्वेश्चन है, आप लोग अच्छी तरीके से जानते हो। कमेंट बॉक्स में इसका जवाब भी दीजिएगा। दूसरा जो टॉपिक है हड़प्पा सभ्यता से ही बृहत स्नानागार से भी क्वेश्चन पूछा जा रहा है, ठीक है, उसके बनावट से रिलेटेड, ठीक है। बृहत स्नानागार जो है उसके बनावट से जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है डिटेल से देख लीजिएगा, कितनी चौड़ी, कितनी लंबी, किस दिशा में सीढ़ियाँ थी और किधर से पानी को डाला जाता था और किधर से पानी को निकाला जाता था, वो सारा कुछ आप लोग डिटेल से देख लीजिएगा।
आगे अगर देखा जाए तो सुमिलित वाले प्रश्न भी इस चैप्टर से पूछे जा रहे हैं, ठीक है, यानी मिलान करने वाले। अगर इसमें देखा जाए सुमिलित करने वाले क्वेश्चन कौन से पूछे जा रहे हैं, तो स्थल को जरूर देखिएगा डिटेल से। स्थल रहेगा एक साइड और एक साइड रहेगा शायद उसका डेट रहेगा, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट बोले कि सर एक तरफ स्थल रहता था और एक तरफ जो है वो आपका डेट रहता था, यानी किस डेट को वो स्थल खोजा गया, ठीक है। इस तरीके से मिलान करना रहता है। इसके अलावा अगर स्थल के साथ अगर डेट नहीं रहेगा तो फिर हो सकता है उस स्थल के खोज करता रहेंगे। इस तरीके से आप लोग क्वेश्चन को देख कर जाइएगा एग्जाम में। आगे यहाँ पर देखते हैं नेक्स्ट चैप्टर क्या आपका बर्नियर, ठीक है। बर्नियर कौन थे, ऐसा कुछ, या फिर कहाँ रहने वाले थे, ऐसा कुछ क्वेश्चन पूछा गया था। ये फ्रांस के रहने वाले थे, वैसे आंसर देना था। तीसरा नंबर यहाँ पर देखिए, सांची का स्तूप, सुदर्शन झील का निर्माण, ठीक है, यानी जो सांची का स्तूप था उस टॉपिक से भी पूछा गया था, और सुदर्शन झील का निर्माण किसने करवाया था ये भी क्वेश्चन पूछा गया था। चलिए आगे यहाँ पर देखते हैं फोर्थ नंबर, पंचतंत्र जो बुक है उसके लेखक कौन है, तो वो विष्णु शर्मा है, ठीक है। यानी आप लोग लेखक जरूर देख लीजिएगा, इतिहास वाले जितने भी बुक हैं और लेखक है उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, एवरी डे पूछे जा रहे हैं, ठीक है। एग्जाम में किसी ना किसी शिफ्ट में एवरी डे पूछा जा रहा है। आगे देखते हैं यहाँ पर हम्पी को विश्व विरासत स्थल कब घोषित किया गया था, बहुत ही सिंपल है और ये भी क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। इसका भी जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। सिक्स नंबर है अमर नायक जो टॉपिक है उससे रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा गया। सेवन नंबर पर है अशोक के अभिलेखों को सर्वप्रथम पढ़ा था, वो कौन थे, तो जेम्स प्रिंसेप थे। यहाँ पर पा होगा, ठीक है, जेम्स प्रिंसेप। तो इस टॉपिक से भी क्वेश्चन पूछे गए थे, इसको देख लेना। अशोक के अभिलेख वाले टॉपिक को डिटेल से पढ़ लेना है, ठीक है, जितने भी उसके आंसर इंपॉर्टेंट थे। अब आपको पढ़ना कहाँ है, ठीक है। देखिए मैंने आपको पहले ही हिस्ट्री का सारा सिलेबस कंप्लीट कर दिया है और मैंने टेलीग्राम में, ठीक है, टेलीग्राम में मेरे जितने भी सब्जेक्टिव वाले पीडीएफ थे वो भी मैंने दे दिया है। अगर जो पहले से मेरे पास पढ़े होंगे और ख़ास करके अगर सब्जेक्टिव वाले पीडीएफ को पढ़े होंगे ना, उसको चिंता करने की बिल्कुल भी दिक्कत नहीं है। इतना सिंपल सिंपल क्वेश्चन आ रहा है अगर वो सब्जेक्टिव पढ़े होंगे, ठीक है, और प्रैक्टिस भी क्वेश्चन का किए होंगे तो। चलिए आगे यहाँ पर देख लेते हैं एट नंबर निकोली कोंटी जो टॉपिक है उसको भी देख लीजिएगा, उससे भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। नाइन नंबर अल बरूनी कौन सी भाषा नहीं जानते थे, तो वो ग्रीक की भाषा नहीं जानता था, ठीक है। इससे पहले एनालिटिक वाले वीडियो में मैंने डाला था कि अलबरूनी और जो भी थे उससे बुक वगैरह रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा रहे थे, है ना, यात्री जो भी थे, तो वो सारे चीज़ आप लोग जरूर देख लीजिएगा, इससे क्वेश्चन जरूर बनेंगे आने वाले एग्जाम में। सबसे इंपॉर्टेंट बात कि आप लोग एनालिटिक वाला जो प्लेलिस्ट है उसको जरूर जाकर देखिएगा मेरे चैनल पर, ठीक है। शुरुआत से लेकर अभी तक जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हिस्ट्री या फिर जनरल टेस्ट में किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, वो क्वेश्चन के आधार पर वहाँ पर एनालिटिक वीडियो है, उसको देखिए। देखने के बाद क्या कीजिए, आप उस टॉपिक को कवर कर लीजिए, ठीक है, किसी भी किताब से सब्जेक्टिव वाले क्वेश्चन, ठीक है, और प्रैक्टिस भी कर लीजिए। बस उसके बाद आपको डरना नहीं है कि क्या होगा क्या नहीं होगा। आगे यहाँ पर देख लेते हैं टेन नंबर जो टॉपिक है वो आपका जगन्नाथ का अर्थ, ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा गया था। ग्यारह नंबर देखिए, गौतम बुद्ध के किस अवस्था को धर्मचक्र परिवर्तन कहते हैं।
तो ये भी क्वेश्चन पूछा गया था। बारह नंबर, चंडाल क्या करते थे? चंडाल के बारे में यहाँ पर देखिए फयान और वेन सांग ने क्या कहा है कि इसके बारे में कहा है कि इसको गांव से बाहर रखा जाता था, है ना। आगे देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ की जो गद्यांश है ना वो हिस्ट्री में पूछा जा रहा है पांच क्वेश्चन, ठीक है, और किसी एक चैप्टर को टारगेट बनाकर। जैसे यहाँ पर 25 तारीख को महात्मा गांधी, ठीक है, महात्मा गांधी से रिलेटेड ये आपका सेकंड स्लॉट या फिर हमको लगता है 12 बजे वाला जो एग्जाम वाला डेट नहीं रहता है उसमें पूछा गया था, ठीक है, महात्मा गांधी वाला क्वेश्चन। आगे देखिए 14 नंबर, विजयनगर की स्थापना किसने की? विजयनगर की स्थापना किसने की ये सभी को पता है, कई बार मैंने आपको क्वेश्चन करवाया बारहवीं में, इसका भी जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा, ठीक है। विजयनगर चैप्टर को भी आपको आप लोग को डिटेल से पढ़ लेना है। आगे देखिए 15 नंबर चैप्टर से भी पूछा गया, स्टूडेंट क्वेश्चन को नहीं बता पाए, उन्हें याद नहीं था, तो आप लोग जरूर डिटेल से पढ़ लीजिएगा। इससे पहले एनालिटिक वाले वीडियो में हिस्ट्री में मैंने बताया कि संविधान से कौन से कौन से टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो उस टॉपिक को भी कवर कर लेना है, ठीक है। अब आते हैं जनरल टेस्ट में, ठीक है। जनरल टेस्ट में जितने भी क्वेश्चन स्टूडेंट से हमें मिले, जहां तक पॉसिबल हो सका मैंने यहाँ पर लिया, तो एवरेज से दो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ठीक है, आप लोग एवरेज को कवर कर लीजिएगा। अगला टॉपिक है टाइम एंड वर्क, ठीक है, इससे एक क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ये हर एक डे यानी हर रोज पूछा जा रहा है। टाइम एंड वर्क और टाइम एंड डिस्टेंस, इन दोनों से एक एक क्वेश्चन पूछे गए थे और हर रोज पूछा जा रहा है, इसको जरूर कवर करके जाइएगा, ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, याद रखिएगा। शुरुआती चैप्टर में जो पहला टाइप का क्वेश्चन होता है ना, बहुत सारे मैथ वाले या रीजनिंग वाले क्वेश्चन में डरते हैं, पहला जो टाइप होता है ना वही टाइप का क्वेश्चन पूछा जाएगा, कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए बस, आप वहां पर क्वेश्चन का आंसर दे पाओगे, ठीक है। आगे देखिए नेक्स्ट टॉपिक ज्योमेट्री से भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, इसमें आपका वृत्त से रिलेटेड क्वेश्चन हो सकता है, क्षेत्रफल पूछे होंगे या परिधि वगैरह कुछ भी क्वेश्चन पूछे होंगे, हमको लगता है इसमें एरिया रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। वृत्त के बाद आपका वर्ग का क्षेत्रफल से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है, 25 तारीख के डेट में, और त्रिभुज से भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। चलिए आगे यहाँ पर देख लेते हैं रीजनिंग से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट टॉपिक क्या था, तो क्लॉक, एवरी डे क्लॉक और कैलेंडर के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो याद रखिएगा, ठीक है, कैलेंडर से भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। 25 तारीख के डेट में क्या क्वेश्चन पूछा गया था कि 23 जनवरी 2011 से 23 सितंबर 2011 के बीच कितने दिन पड़ते हैं, ठीक है, वो काउंट करना था, तो इस टाइप के रिलेटेड क्वेश्चन भी आप लोग कवर कर लीजिएगा। आगे देखिए अगला टॉपिक है आपका नॉन वर्बल वाले टॉपिक से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ये हमेशा हर एक सीट में देखा गया है, नॉन वर्बल वाले क्वेश्चन और जो चित्र वाले क्वेश्चन होते हैं वो अधिकतर पूछे जा रहे हैं, तो नॉन वर्बल वाले जो टॉपिक के क्वेश्चन है ना उसको जरूर देख लीजिएगा, खास करके जो चित्र वाले क्वेश्चन है, ठीक है। आगे देखिए आप फोर्थ नंबर अल्फ़ाबेट सीरीज, ठीक है, अल्फ़ाबेट सीरीज से तीन क्वेश्चन पूछे गए थे। और आगे देखिए जीके वाले क्वेश्चन, जीके वाले में कौन कौन से टॉपिक थे, तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन पहला पूछा गया था जमशेदपुर किस नदी के किनारे है, तो ये आपका स्वर्ण रेखा नदी के किनारे है, ठीक है। आगे देखिए गोल्डन सिटी टॉपिक से भी क्वेश्चन पूछा गया था और बुक एंड ऑथर से भी क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो मैंने जीके का भी कई क्वेश्चन करवा दिया, कई टॉपिक भी करवा दिया, उसको भी जाकर देखिए, बुक एंड ऑथर वाले भी क्वेश्चन करवा दिए। ये जो अशोक चक्र होता है ये आपका अवार्ड होता है, सबसे पहले किसे मिला था ये आपको बताना है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आज के डेट में पूछा गया था, ठीक है। तो अवार्ड वाले क्वेश्चन भी देख लेना है, वो भी मैंने आपको करवा दिया है, वीडियो में जाकर देख लीजिएगा प्लेलिस्ट में, जनरल टेस्ट वाले प्लेलिस्ट में।
तो इतने सारे क्वेश्चन पूछे गए और इन्हीं टॉपिक से भी आगे भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। बस थोड़ा सा डिफरेंस क्या रहेगा, जो 24 को अगर पूछा गया वही क्वेश्चन 25 को नहीं रहेगा, लेकिन उसी टॉपिक से क्वेश्चन रहेगा। समझ में आया ना? तो आपको क्या पढ़ना है वो मैंने आपको बता दिया, अब आप उसकी तैयारी कीजिए। उम्मीद करते हैं कि आपका एग्जाम अच्छा जाएगा, ठीक है। और जो भी नए व्यूअर है, ठीक है, प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। कुछ ही सब्सक्राइबर बचे हुए 20,000 होने में, तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। जिस तरह मैं आपको सपोर्ट करता हूँ, हमेशा हेल्प करता हूँ, ठीक है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।